मैं आप सभी दोस्तों का soda utkarsh classes पे स्वागत करता हूं। और आज की क्लास में triangle से कुछ एंगल्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनको हल करने की कोशिश करेंगे। प्रीवियस ईयर में पूछे गए हुए क्वेश्चन हैं, उनको भी जानने की कोशिश करेंगे। <clears throat> देखो, सामान्यतः अगर कोण की मैं बात करूं तो सभी लोगों को पता होगा कि त्रिभुज के तीनों कोणों के योग जो होता है, तीनों कोणों का जो योग होता है वह कितना होता है, 180 डिग्री होता है। प्रीवियस ईयर में अभी पीछे एक क्वेश्चन पूछा गया कोणों के आधार पर, बहुत शानदार क्वेश्चन है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे एक क्वेश्चन पूछा गया था कि कोण ए माइनस कोण बी बराबर था <clears throat> तैंतीस डिग्री, तैंतीस डिग्री, और आगे दिया गया था कोण बी और कोण सी, कोण बी माइनस कोण कोण सी बराबर था एक सौ अठारह डिग्री, अठारह डिग्री। ये क्वेश्चन था और हमें ज्ञात करना था कि सबसे छोटे और सबसे बड़े कोण, सबसे छोटे और सबसे बड़े कोण का योग ज्ञात करना था। ये क्वेश्चन पूछा गया था, प्रीवियस ईयर में पूछा पूछा गया क्वेश्चन है, तो आप इसको हल करने की कोशिश करें। यानी सबसे छोटा प्लस सबसे बड़ा कोण, ये क्वेश्चन पूछा गया था प्रीवियस ईयर में। निकालो जी, निकालने की कोशिश करो। अब ध्यान से सुनो, ऐसे क्वेश्चन जब भी पूछे जाएं कैसे हल करें। इसमें से आप एक को चुन लो, यहाँ पर भी बी है, यहाँ पर भी बी है, तो मैं एक बार बी को ले लेता हूँ। मान लो मैंने कोण बी लिख लिया, कोण बी प्लस, अब अगर हमें कोण ए निकालना है, कोण ए निकालना है तो 33 प्लस बी हो जाएगा, यानी कोण 33 प्लस कोण बी हो जाएगा, प्लस अगर हमें कोण सी निकालना है तो कोण बी माइनस अठारह हो जाएगा, कोण बी माइनस अठारह हो जाएगा। यानी ये तो आ गया बी, ये आ गया ए, ये आ गया सी, तीनों का योग कितना हो गया 180 डिग्री, तीनों का योग कितना हो गया 180 डिग्री। अब देखो ये कितने हो गए थ्री बी, और इस तैंतीस से तैंतीस से अठारह कम कर दो, तैंतीस से अठारह कम कर दो, <clears throat> दो दस बारह, बारह आठ तीन पंद्रह, तो पंद्रह बच गए। कितने हो गए? पंद्रह। पंद्रह उससे एक सौ अस्सी से माइनस कर दो। एक सौ अस्सी से जब पंद्रह घटाएंगे तो आएगा एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ आएगा। ये हो जाएगा थ्री कोण बी, तो फिर इसमें तीन का भाग दे दो, तो कोण जो बी का मान है तीन का भाग दे दो, पंद्रह पाँच और पंद्रह पाँच यानी पचपन डिग्री। तो कोण बी का कितना मान आ गया? पचपन डिग्री। अब ध्यान से सुनो, एक तो है कोण बी, एक है कोण बी प्लस तैतीस यानी कोण बी से बड़ा, एक है कोण बी से छोटा। तो हमें, हमें ये जो ये पचपन है ये नहीं निकालना है, हमें छोटे और बड़े कोण का यो, यो, योग निकालना है। तो सबसे बड़ा जो कोण होगा वह होगा पचपन प्लस तैतीस। तो पचपन और तैतीस कितने होते हैं? अट्ठासी, यानी अट्ठासी। सबसे बड़ा कितना हो गया? अट्ठासी। सबसे छोटा पचपन में से अठारह कम कर दो, पचपन में से अठारह कम कर दो, पचास में से दस कम कर दो पैंतालीस, और पैंतालीस में से पाँच गए चालीस, और फिर चालीस में से तीन कम कर दो सैंतीस। तो सैंतीस प्लस एट्टी एट, सैंतीस प्लस एट्टी एट एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस आंसर आ गया। इस प्रकार से निकालना है। तो ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के अंदर पूछा गया है, तो मैंने आपको यहाँ पर लिखवा दिया और हल करवा दिया। अब दोस्तों देखो, कोण के आधार पर एक कॉन्सेप्ट आता है बहुत इंपॉर्टेंट। कोण के आधार पर एक कॉन्सेप्ट आता है बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान से सुनो। आज की क्लास का कॉन्सेप्ट नंबर वन, आज की क्लास का कॉन्सेप्ट नंबर वन, ध्यान से सुनो। कोणों के आधार पर कॉन्सेप्ट लिखा रहा हूँ, कॉन्सेप्ट नंबर वन, ध्यान से सुनो। जितने कॉन्सेप्ट है उसको लिख लो और याद कर लो। जब भी कोई triangle हो, ध्यान से सुनना, जब भी कोई triangle, ये मान लो अल्फा है, ये मान लो बीटा है और ये मान लो गामा है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अगर किसी भी triangle के एंगल है, तीनों एंगल अगर एपी में हो, अब क्वेश्चन ये आ जाता है सर एपी क्या होता है? एपी का मतलब होता है समांतर श्रेणी, समांतर श्रेणी, एपी। एपी का मतलब होता है समांतर श्रेणी। अगर मैं, अगर एपी का अध्ययन करें हम, यानी मैंने लिख दिया है दो चार छः आठ दस, तो ये क्या है? एपी है। मैंने लिख दिया जैसे एक, तीन, पाँच, सात सात, नौ, ग्यारह, तेरह, ये क्या है? एपी है। यानी इनका डिफरेंस जो है, डिफरेंस जो है वो डिफरेंस क्या चल रहा है, सभी जगह समान चल रहा है, तो इसे क्या बोलते हैं? एपी बोलते हैं। तो अगर किसी triangle की तीनों, तीनों एंगल अगर एपी में हो, तीनों एंगल अगर एपी में, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, जैसे मैंने छोटा मान लिया अल्फा, फिर मैंने मान लिया बीटा और फिर मैंने मान लिया गामा। अब ध्यान से सुनो, इसका मतलब है अगर ये एपी में है, ध्यान से सुनो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और बहुत बार पूछा जा चुका है। तो अगर ये तीनों एंगल अगर एपी के अंदर है, इसका मतलब क्या हुआ है, यहाँ का जो डिफरेंस है, यहाँ का जो डी है और यहाँ का जो डी है वह इक्वल है। ये इतनी बात समझ में आई। इन दोनों का डिफरेंस और इन दोनों का डिफरेंस, ये दोनों का डिफरेंस क्या होगा? बराबर होगा। दोनों का डिफरेंस क्या होगा? बराबर होगा। अब ध्यान से सुनो, अब ध्यान से सुनो, तीनों का योग कितना होता है? 180 डिग्री। तीनों का योग कितना होता है? 180 डिग्री। अब ध्यान से सुनो, यानी अब मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं क्या, यानी ये कितना है, डी ज्यादा है इससे और ये इससे और डी ज्यादा है। अगर मैं इस कोण को ए मान लूं, अगर मैं इस कोण को ए मान लेता हूं तो ये क्या हो जाएगा, ए माइनस डी, यानी ए से आपने डी कम कर दिया और ये क्या हो जाएगा, ए प्लस डी। अब ध्यान से सुनो, A minus D, A, A plus D, अगर मैं इन सभी को जोड़ दूं, सभी को जोड़ दूं <clears throat> तो क्या हो गया, आप यहां फिर यही मान लो, आप यहां यही मान लो, इसका मान अगर ए है तो इसका मान हमने मान लिया A plus D, A plus D और इसका मान लिया ए माइनस डी। अब ध्यान से सुनो, ये क्या हो गया, थ्री, थ्री ए और ये डी, डी से डी कट गया तो थ्री ए बराबर एक सौ अस्सी, ए का मान कितना हो गया साठ degree. Very very important concept, हमेशा याद रखिए, हमेशा याद रखिए। क्या याद रखना है हमेशा, हमेशा याद ये रखना है कि अगर कोई तीन एंगल एपी के अंदर हो तो मध्य वाला एंगल हमेशा साठ डिग्री होता है। क्या याद रखना है, अगर किसी triangle के अंदर तीनों कोण एपी के अंदर हो तो मध्य वाला कोण हमेशा साठ डिग्री होता है। यानी हमेशा मध्य वाला कोण कितना डिग्री होता है, साठ डिग्री होता है। यानी साठ मध्य वाला कोण कितना डिग्री हो गया? 60 डिग्री। अब जितना बड़े वाला कोण जितना इससे बड़ा होगा ना, छोटे वाला कोण इतना ही इससे छोटा होगा। समझ रहे हो बात को? यानी मैंने कह दिया अगर 60 से बड़े वाला कोण 30 ज्यादा है तो 60 से 30 बढ़ा दिया, कितना आ गया? 90। तो 60 से 30 ही कम कर दो, 30। इस प्रकार से चलेगा काम। समझ में आई कि नहीं ये बात? यानी बड़े वाला कोण इससे जितना बड़ा होगा ना, छोटे वाला कोण इससे जितना ही छोटा होगा। और इन दोनों का अगर डिफरेंस जानने की कोशिश करें तो ये टू डी याद रख लेना, ये टू डी होता है। इस कॉन्सेप्ट को नोट करो, इसके बाद मैं क्वेश्चन करवाता हूं आपको। इसके बाद मैं आपको क्वेश्चन करवाता हूं, ये नोट कर लो। अब ये देखो दोस्तों, इसको करो, ये क्या कह रहा है, किसी भी त्रिभुज के कोण अगर एपी में है, यदि सबसे छोटा कोण सबसे बड़े कोण से 50 डिग्री कम है तो सबसे बड़ा कोण बताओ। यानी अगर मैंने तीन कोण, ये triangle के तीनों कोण हैं, सबसे छोटा कोण, सबसे छोटा कोण सबसे बड़े कोण से 50 डिग्री कम है। टू डी का मान अगर दोस्त 50 है तो डी का मान 25 आ गया है, यानी डी का मान अगर 25 आ गया है तो सबसे बड़ा कोण, यानी ये अगर निकालना है, ये अगर 60 है तो 25 बढ़ा दो, 60 और 25 कितने हो गए? पिचासी, तो पिचासी डिग्री सबसे बड़ा। अगर सबसे छोटा पूछता तो 60 में से 25 कम कर देते तो 35 डिग्री, ये 35 डिग्री सबसे छोटा आ जाएगा, पिचासी डिग्री सबसे बड़ा आ जाएगा, मध्य वाला हमेशा 60 रहता है अगर वीपी में है। इस प्रकार से हमको हल करना है। तो ये एक बार नोट करो आप, इसके बाद मैं आपको अगला कॉन्सेप्ट बताता हूँ। अब देखो, अब अगला कॉन्सेप्ट देखो, कॉन्सेप्ट नंबर सेकंड, कोणों के आधार पर ही लिखाऊंगा अब सारे के सारे कॉन्सेप्ट एक बार। कॉन्सेप्ट नंबर सेकंड, यह कॉन्सेप्ट क्या कहता है ध्यान से सुनो। जैसे ये कोई triangle है, ये इसका बाह्य कोण है और ये इसका बाह्य कोण है। ये इस प्रकार भी हो सकता है, उसमें कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। सर किस प्रकार हो सकता है, जैसे मान लो ऐसे भी हो सकता है। अब ध्यान से सुनो, ये दो बाह्य कोण हो गए और इस प्रकार भी हो सकता है ये दो बाह्य कोण हो गए। इस कोण को मैंने नाम दे दिया है ए, यानी इस कोण को मैंने नाम दे दिया है, दोनों चीजें एक ही है। अब ध्यान से सुनने की कोशिश करो, अगर ये दोनों कोण हैं, इन दोनों कोणों का योग हमेशा ए से 180 डिग्री अधिक होता है। इन दोनों कोणों का योग हमेशा ए से 180 डिग्री अधिक होता है। सर क्यों होता है वो मैं बताऊंगा, लेकिन हमेशा याद रखिए, जैसे हमेशा याद क्या रखना आपको, पहले तो याद कर लो। क्या याद करोगे कि इस कोण का और इस कोण का जो योग है वह योग होगा 180 डिग्री प्लस कोण ए। इस कोण का और इस कोण का जो योग होगा वह 180 डिग्री प्लस कोण ए होगा। ये एक बार के लिए आप याद कर लो, एक बार के लिए आप याद कर लो कि दोनों बाह्य कोणों का जो योग होता है 180 डिग्री प्लस कोण ए होता है। अब ध्यान से सुनो, अब ध्यान से सुनो। अब मैं क्या करूंगा, ये क्या है, इसको मान लो आप कोण बी मान लो, इसको मान लो कोण सी। तो मैं तीनों को, इन दोनों कोणों का योग निकालना है। यानी अगर मैं इसकी बात करूं तो ये कोण क्या है, ये कोण है 180 डिग्री माइनस कोण बी प्लस ये कोण क्या है, 180 डिग्री माइनस कोण सी, 180 डिग्री माइनस कोण सी, ये दोनों का योग हो गया। यानी इस कोण की बात करूं तो 180 डिग्री माइनस बी और इस कोण की बात करूं तो 180 डिग्री माइनस सी। अब ध्यान से सुनो, 180 डिग्री, 180 डिग्री, इसको इस प्रकार लिख लो, 180 डिग्री माइनस कोण बी प्लस कोण सी प्लस 180 डिग्री। ध्यान से सुनो 180 डिग्री माइनस कोण ए 180 डिग्री से अगर कोण बी और कोण सी को घटा दो तो क्या बचता है? कोण ए। यदि 180 डिग्री से नीचे वाले दोनों कोणों को घटा दूं तो कोण ए ही बचता है। तो मैं इसकी इस इतने जगह की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ? कोण ए प्लस 180 डिग्री, ये आंसर है। यानी दोनों कोणों का योग क्या आ गया? कोण ए प्लस 180 डिग्री। हमेशा याद रखें, दो बाह्य कोणों का योग एक सम्मुख कोण प्लस 180 डिग्री होता है। ये एक बार नोट करो, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। ये हमारा कॉन्सेप्ट नंबर सेकंड है और आगे एक बार इसे नोट करो। अब आपने कोण ए ज्ञात करने की कोशिश की होगी, मैंने जिस प्रकार आपको कॉन्सेप्ट बताया था। तो ध्यान से सुनिए, इसमें क्या कह रहा है। इस सवालों को हल करने में थोड़ा सा दिमाग खर्च करना पड़ता है। ये बाह्य कोण हो गई, एक का मान दिया गया है 121 डिग्री, एक का मान दिया गया है 104 डिग्री। ये हो गए बाह्य कोण। अब ध्यान से सुनो, हमें निकालना है सबसे बड़ा कोण। क्या निकालना है? सबसे बड़ा कोण। एक बात ध्यान रखिए हमेशा, अगर सबसे बड़े कोण की बात आ जाए ना तो हमेशा वह 60 डिग्री से बड़ा ही होगा। सर ये क्यों? अगर मैं तीनों को 60 60 60 मान लूँ तो तीनों समान हो जाएंगे, लेकिन अगर मैं एक को छोटा कर दूं तो दूसरा क्या हो जाएगा? बड़ा हो जाएगा। तो दूसरा हमेशा क्या होगा? 60 से क्या होगा? बड़ा होगा। 60 से क्या होगा? बड़ा होगा। ये बात ध्यान रखनी है। सबसे बड़ा कोण क्या होगा? 60 से क्या होगा? बड़ा होगा। अब अगर आप 180 में से 121 घटाए, 180 में से 121 घटाए और 180 में से 104 घटाए, तो बताओ दोनों में से बड़ा कौन सा होगा? 104 घटाए हुए बड़ा होगा ना, तो ये कोण हमेशा सबसे बड़ा होगा। तो सीधा ही निकाल लें कि 180 माइनस एक सौ चार कितने आ गए? 180 में से 104 घटा लो, छिहत्तर, छिहत्तर डिग्री आंसर आ गया। ये सबसे बड़ा यही होगा। अगर 180 में से आप 121 घटा लोगे तो ये कोण तो छोटा ही आएगा, और हमें पता है कि सबसे बड़ा कोण क्या होता है, साठ से बड़ा होता है, ये साठ से बड़ा है तो यही कोण सबसे बड़ा होगा। इस प्रकार से निकालेंगे। अगर अगर ये पूछता ना ये कोण, तो आप क्या करते, इन दोनों को जोड़ के, इन दोनों को जोड़ के एक सौ अस्सी घटा देते तो ये आ जाता। लेकिन ये पूछा नहीं, सबसे बड़ा कोण पूछा है, सबसे बड़ा कोण साठ से बड़ा होता है, तो हमने ये इतना दिमाग लगाया कि ये भी साठ से बड़ा आ रहा है और ये भी साठ से बड़ा आ रहा है, लेकिन दोनों में से बड़ा कौन है, दोनों में से बड़ा ये है, तो ये आंसर है। इसको नोट करो, ये, ये पूछा गया क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट है, इसको इस प्रकार से नोट कर लो। अब देखो आगे, एक एक कॉन्सेप्ट पर एक एक क्वेश्चन करवा रहा हूं जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। समझ में आ गई बात? यानी एक कॉन्सेप्ट करवा दिया और उस पर अगर पीछे क्वेश्चन पूछा गया है तो वो क्वेश्चन करवा रहा हूँ। इस प्रकार से आपको कंप्लीट हो रहे हैं। अब देखो तीन नंबर कॉन्सेप्ट, सारे कॉन्सेप्ट कोणों के आधार पर ही है, बुझा बुझा कुछ नहीं है। कोणों के आधार पर किस किस प्रकार से पूछे जा सकते हैं वो देखो। अब ध्यान देने की कोशिश करें। जैसे ये कोई triangle है दोस्त, ये कोई triangle है और ये मैंने इसको थोड़ा आगे बढ़ा दिया, ठीक है। अब मैंने इस कोण का अगर समद्विभाजन कर दिया और इस कोण का भी मैंने समद्विभाजन कर दिया, यानी इस कोण का मैंने समद्विभाजन कर दिया और इस कोण का भी मैंने समद्विभाजन कर दिया। समझ में आ गई बात? जितना कोण ये वाला है उतना ही कोण ये है, जितना कोण ये है उतना ही कोण ये है। इसको मान लो ए, ये बी और ये सी और ये डी। अब ध्यान से सुनो, इस कोण को मैंने नाम दे दिया है थीटा, ठीक है। इस कोण को मैंने नाम दे दिया है थीटा और ये समद्विभाजक रेखा है, कोण समद्विभाजन रेखा है। और ये होती क्या है, ये मैंने पहली क्लास में बताया था जब मैंने रेखाओं कोण बताया था। यानी इस कोण को दो भागों में तोड़कर ये रेखा जा रही है, इस कोण को दो भागों में तोड़कर ये रेखा जा रही है। अब हमें निकालना है ये कोण, ये कोण कितना होगा। अब ध्यान से सुने, इन तीनों कोणों का ध्यान से सुने, एक बार इमेजिनेशन करने की कोशिश करें। पहले तो इमेजिनेशन से बताऊंगा, बाद में डिटेल से बताऊंगा। इमेजिनेशन कैसे करें। इन दोनों कोणों का योग ये है, इन दोनों कोणों का योग ये है, कोई दिक्कत। अब देखो इस कोण का मैंने कर दिया और इन दोनों कोणों का योग ये है, इन दोनों कोणों का योग ये है, इन दोनों कोणों का योग ये है। मैंने क्या किया, इस कोण का आधा कर दिया, इस कोण का आधा कर दिया तो और मैंने इस कोण का भी आधा कर दिया, तो इस कोण का भी क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। इस कोण का भी क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, थीटा बटा टू। ये तो है इमेजिनेशन कर लो, और अगर डिटेल से जानना है तो वो जानने की वजह से ज़रूरी नहीं है, हमेशा याद ही रख लेना कि, कि दोनों कोणों का अगर समद्विभाजन करें तो हमेशा थीटा बटा दो होगा। ये कोण थीटा है तो इसका दुगुना ये होगा, सॉरी उसका आधा ये होगा, क्योंकि इस कोण का भी आधा कर रहे हैं, इस कोण का भी आधा कर रहे हैं, तो इस कोण का भी आधा कर दो। अब कैसे हुआ ध्यान से सुन लो फिर। जैसे मैंने कह दिया कोण ए प्लस कोण बी बराबर ये पूरा कोण सी, समझ में आ गई बात, ये वाला कोण सी, ठीक है। जैसे आप ऐसे मान लो, फिर ए सी पी, ए सी पी, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, मैंने कोण बी का क्या कर दिया है, हाफ किया है। मैंने बी का क्या किया है, हाफ किया है। मैंने इसका भी क्या किया है, हाफ किया है। मैंने इसका भी क्या किया है, हाफ किया है। अगर यहाँ भी आधा हो गया, यहाँ भी आधा हो गया, तो यहाँ भी आधा हो जाएगा। ये कॉन्सेप्ट है। तो इसका आधा ये कोण होता है, इसको नोट करो, इस पर क्वेश्चन करवाता हूँ, इसको हल करो। अब मैंने कॉन्सेप्ट बता दिया है, अब ये इजी सा क्वेश्चन है, इसे हल करो। बहुत आसान क्वेश्चन है, हल कर लो। देखो यहाँ इस कोण का क्या हो रहा है, समद्विभाजन हो रहा है, और बाहर वाले कोण का भी क्या हो रहा है, इस कोण का भी क्या हो रहा है, समद्विभाजन हो रहा है। अब मैंने ये दोनों कोणों का समद्विभाजन हो तो एक बात दिमाग में आ जानी चाहिए कि जो यहाँ जो कोण बनने वाला है, इस कोण का मान क्या होगा, इस कोण का मान क्या होगा, थीटा बटा टू। क्या होगा, थीटा बाई टू। ये बात दिमाग में आ जानी चाहिए। और हमें इस कोण का मान थीटा दिया हुआ है तो इसके सम्मुख कोण वाला भी क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। ये अगर 60 डिग्री है तो रैखिक कोण युग्म से ये कितना हो जाएगा, 120 डिग्री। अब इन तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री। तो थीटा बाई टू और थीटा कितना हो गया, three theta by two, three theta by टू प्लस ये कितना है 120 डिग्री बराबर कितना हो गया 180 डिग्री। 180 डिग्री में से 120 डिग्री घटा दो तो 60, तो कितना आ जाएगा 60 डिग्री। 60 का कर दो दो गुना, 60 का कर दो दो गुना 120, 120 में दे दो 3 का भाग तो कितना आ जाएगा थीटा का मान 40 डिग्री। तो 40 डिग्री आंसर आ गया। इस प्रकार से निकालना है, यानी इसका समद्विभाजन हो, इसका समद्विभाजन हो तो एक बात दिमाग में आ जानी चाहिए, यहाँ जो कोण बनेगा वह थीटा बाई टू होगा। इस प्रकार से इसमें नोट कर लो। अब अगला कॉन्सेप्ट देखो, अब अगला कॉन्सेप्ट देखो, कॉन्सेप्ट नंबर चार। अब देखो दोस्तों अगला कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट नंबर फोर, ध्यान से देखो। ये कोई हमारा triangle है ए बी और सी। मान लो कोण बी बड़ा है कोण सी से, कोण बी बड़ा है कोण सी से। मैंने यहाँ पर एक लंब डाल दिया, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अब सुनो, अगर मैं कोण ए का समद्विभाजन करूं, वो रेखा इधर आएगी या इधर आएगी? वो रेखा उधर ही आएगी जिस ओर कोण बड़ा होगा। और कोण बड़ा किधर है? इधर वाला है, तो समद्विभाजक रेखा भी कहाँ आएगी? इधर ही आएगी। क्योंकि इस कोण का समद्विभाजन हो रहा है तो दो भागों में बांट रहे हैं इसे, तो ये तो रेखा उधर ही जाएगी ना जहां पर कोण ये बड़ा हो, तो कोण बड़ा इधर हो रहा है तो ये समद्विभाजक रेखा इधर आएगी। यानी ये कोण भी कितना है? थीटा है, और ये पूरा कोण भी कितना है? थीटा है। यानी इसके दो टुकड़े कर दिए, एक तो ये थीटा कर दिया और एक ये थीटा कर दिया। अब ध्यान से सुनो, ये समद्विभाजक रेखा आ गई बी। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात तो ये है, पहली बात तो सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि यह समद्विभाजक रेखा उधर जाएगी जिस ओर कोण छोटा हो। यानी अगर कोण सी अगर छोटा है तो ये रेखा सी की ओर जाएगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको देगा नहीं, आपको जब भी चित्र बनाओ तो ये रेखा उधर ही ले जानी है जहां पर कोण छोटा हो। ये समद्विभाजक भाजक रेखा उधर ही जाएगी जहां पर कोण का मान क्या हो, छोटा हो। ये बात ध्यान रख लेना। तो ये इधर चली गई। अब मान लो मैंने इस कोण को नाम दे दिया जो भी है, <clears throat> हमें कोण ए डी ई ज्ञात करना है।
डी ए ई, ये कोण हमें एक बार ज्ञात करना है। अब ध्यान से सुनो, ये कोण जब बीच वाला कोण जब भी पूछे तो इसका मान क्या होगा, कोण बी माइनस कोण सी बटा दो, कोण बी माइनस कोण सी बटा दो, ये इसका क्या होगा, मान होगा। ये एक बार क्या करना है आपको, याद ही करना है। ये एक बार आपको क्या करना है, याद ही करना है। यानी बड़ा कौन सा है, बी, बड़े में से छोटा घटा के दो का भाग दे दो, इस कोण का मान आ जाएगा। अब सर आया कैसे, <clears throat> वो भी देख लो, वो भी एक बार देख लो। जैसे मान लो इसको मान लिया मैंने बीटा, इसको मान लिया मैंने बीटा। अब अगर इस कोण की बात करें, ए डी सी की बात करो, ए डी सी की बात करो, तो मैं ए डी सी में ये बीटा प्लस थीटा है, ये वाला बीटा है, ये थीटा, इन दोनों का कोण का योग कितना होगा, नब्बे। इन दोनों कोणों का योग कितना होगा, नब्बे होगा ना। समकोण त्रिभुज के अंदर बाकी दो कोणों का योग नब्बे होता है, इसका योग और इसका योग दोनों का योग कितना होगा, नब्बे होगा। इन दोनों का योग कितना होगा, नब्बे होगा। तो मैंने बीटा और एल्फा, थीटा और बीटा का योग पूछा है, तो नब्बे माइनस कोण सी हो जाएगा। कोण सी से कोण नब्बे में से अगर कोण सी को घटा दूं तो ऊपर ऊपर वाला बच जाएगा, तो ऊपर ऊपर वाला बच गया नब्बे माइनस कोण सी। ये बात आपके समझ में आ गई होगी। अब ध्यान से सुनो, मैं थीटा कोण को ऐसे लिख सकता हूं, इसको आपने बीटा, सॉरी बीटा मत मानो क्योंकि यहाँ बी है, यहाँ बी है ना, इसलिए इसको बीटा मत मानो, इसको आप अल्फा मान लो, सही रहेगा, ठीक है ना। तो आप, मैंने इसको अल्फा मान लिया। अब देखो मैं थीटा को क्या लिख सकता हूँ, मैं थीटा को क्या लिख सकता हूँ, थीटा को मैं ये लिख सकता हूँ, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ये अगर थीटा है, ए डी बी को पकड़ लो, ए डी बी को पकड़ लो, यानी इन दोनों का योग कितना है, नब्बे, इन दोनों का योग कितना है। अगर मैं नब्बे में से कोण बी को घटा दूं, ध्यान से सुनो, अगर मैं नब्बे में से कोण बी को घटा दूं, कोण बी, नब्बे में से मैंने कोण बी को घटाते ही ये ऊपर वाला कोण आ गया, और अगर ऊपर वाले कोण में मैं अल्फा जोड़ दूं तो थीटा आ जाएगा, ऊपर वाले कोण में मैं अल्फा जोड़ दूं तो थीटा आ जाएगा। तो ये ऊपर वाला कोण आ गया नब्बे माइनस थीटा, यानी ऊपर वाला कोण, और इसमें मैं क्या जोड़ दूं, अल्फा जोड़ दूं, तो ये आ गया थीटा। नब्बे माइनस बीटा प्लस अल्फा, ये थीटा आ गया, बराबर कितना है, नब्बे माइनस कोण सी। नब्बे में से अगर नब्बे कट गए और ये कितने हो गए, दो एल्फा, दो दो एल्फा बराबर इसको उधर भेज दो तो कोण बी माइनस कोण सी, तो एल्फा बराबर आ जाएगा कोण बी माइनस कोण सी बटा दो। ये आपको याद ही रखना है, निकालना नहीं है कहीं भी, ये आपको याद ही रखना है। ये थ्योरम मान लो, जब भी एक बिंदु से लंब डालें और इस बिंदु का समद्विभाजन करें, इस कोण का समद्विभाजन करें, तो ये जो बीच में कोण बनेगा इसका इन दोनों कोणों का अंतर बटा दो, ये आपको याद करना है। तो ये इस प्रकार से हुआ। अब देख लो कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकता है। क्या ये एक ही क्वेश्चन बन सकता? नहीं भाई, यहाँ से भिन्न भिन्न प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं। अब ध्यान से सुनो कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं। इसको तो आपको नोट करना है, इसको आपको याद रखना है, कोण बी का मान कोण सी से बड़ा है, इसको भी याद रखना है। इस बीच वाले को उठा लो, यहाँ डी है, यहाँ ई है और यहाँ क्या है, ए है। इसको मैंने क्या मान लिया है, एल्फा। ये कितना है, नब्बे है। कभी कभी इस ई का मान पूछता है, कभी कभी इस ई का मान पूछता है, तो कोण ई का मान जब भी पूछे तो नब्बे माइनस कोण है एल्फा, तो ई का मान आ जाएगा। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है, इस कोण का मान पूछा जाता है तो नब्बे में से अल्फा घटा देना, कोण ई का मान आ जाएगा। इस प्रकार से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और भी कभी कभी सी का मान अदर दे के सी का मान पूछ सकता है, अदर दे के बी का मान पूछ सकता है, अदर दे के कोण ए का मान कुछ भी पूछ सकता है। तो इस प्रकार से आ जाएगा। ये हमारी थ्योरम है, तो आपको थ्योरम को याद करना है, न कि निकालना है। तो इसको नोट करो, मैं क्वेश्चन कराता हूँ इसमें, इसको नोट करो। अब देखो इस क्वेश्चन को हल करो, थ्योरी मैंने बता दी है।
देखो यहाँ क्या दिया हुआ है कि कोण बी तो अठहत्तर है, ए का समद्विभाजक एडी है। देखो पेपर के अंदर जितना आप चित्र नए बना के करो ना, जितना अच्छा रहेगा। मैं तो यहाँ सीधा करवा दूंगा, मैं यहाँ सीधा करवा दूंगा। कैसे करवाऊंगा देखो, पहले इमेजिनेशन करनी सीखो। अगर आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हो तो इमेजिनेशन करनी सीखो। इमेजिनेशन करने से क्या होगा, दिमाग की जो होती है ना, जो कैपेसिटी वो बढ़ती है। देखो ए का मान कितना दिया है, चौबीस। ए का मान चौबीस है तो जो बटा में दो होता है, यानी ए का दोगुना उन दोनों कोणों का अंतर होगा। ए का दोगुना उन दोनों का अंतर होगा। ए का दोगुना हो गया अड़चास, यानी उन दोनों कोणों का अंतर कितना हो गया अड़चास। और ये बी कितना है अठहत्तर, अठहत्तर में से अड़चास घटा दो तीस, तीस आंसर आ गया। तो इस प्रकार से करना है। लेकिन अगर आपको चित्र से बताना है तो देख लो, पहले तो सीधे सीधा ही कर लो, मैंने थ्योरी बता दी है ना, तो फिर सीधा ही कर लो। ये कोण है, ए का मान कितना है चौबीस है, तो चौबीस बराबर कितना हो गया, कोण बी और कोण सी का अंतर बटा दो। दो इधर चला जाएगा, दो इधर चला जाएगा तो इधर कितना हो जाएगा फोर्टी एट। बी का मान कितना है अठहत्तर, अठहत्तर, और ये हो गया कोण सी। तो अठहत्तर में से अड़चास घटा दो, कोण सी का मान कितना आ गया तीस, तो तीस क्या हो गया आंसर हो गया, तीस क्या हो गया आंसर हो गया। इस प्रकार से हमें निकालना है। अब बात क्या आती है, बात यहाँ पर अटक जाती है कि सर आपने इसको बड़ा क्यों माना। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अठहत्तर को बड़ा क्यों माना, आप छोटा भी तो मान सकते थे, सी में से भी तो अठहत्तर घटा सकते थे। ये क्वेश्चन आपके दिमाग में आया नहीं होगा क्योंकि सोचा ही नहीं आपने। ये भी दिमाग में आना चाहिए कि सर ये सी में से अठहत्तर भी तो घटा सकते थे। ध्यान से सुनो, अठहत्तर साठ से बड़ा है, इसका तात्पर्य है, पहली बात तो ये थ्योरम न्यून कोण में लगती है, न्यून कोण त्रिभुज में लगती है। अगर मैं अठहत्तर को, अठहत्तर को अगर मैं छोटा मान लूं तो इसका मतलब होगा एक अदर कोण अठहत्तर से बड़ा होगा, बड़ा होते हुए अधिक कोण हो जाएगा और अधिक कोण होना नहीं चाहिए। यानी अठहत्तर क्या है, सबसे बड़ा कोण ही अठहत्तर है। साठ से बड़ा है, इसका मतलब सबसे बड़ा कोण कौन सा है, अठहत्तर है। तो इसका मतलब अठहत्तर को मैंने बड़ा माना और उसी का मान तीस निकाल दिया। इस प्रकार से निकालना है, इसे नोट करो। और आज की क्लास आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर भेजें। और मैंने आज आपको चार कॉन्सेप्ट बताए हैं, इसी प्रकार से मैं triangle के सारे कॉन्सेप्ट बताऊंगा और एक एक क्वेश्चन सारे कॉन्सेप्ट पर प्रीवियस ईयर में पूछे गए वो भी हम लेने की कोशिश करेंगे। और आ, आज की क्लास पे एक लाइक तो बनता है और मेरी पूरी क्लास देखने के लिए आपका थैंक यू।